हम दो हमारे दो के नारे के साथ भारत बच्चाव महारत यात्रा 28 फरवरी को जम्मू से शुरू हो गई थी सत्तर दिवसी भारत बच्चाव महारत यात्रा 22 राज्यों में 18,000 किलोमीटर की दूरी तैकर एहम्दबाद आ पहुची है जहां पत्रकार परिशद महारत यात्रा की आगे की रणनीती तैयार कर रहे हैं 18 फरवरी को इस महा यात्रा की शुरुआत जमू कश्मीर से की गई थी आज वो महा यात्रा गुजरात के एहम्दबाद शहर में आ पहुची है जहां पर राष्ट निर्माड के राष्ट अध्धक्ष सुरेश चोहान ने मताया की हम दो हमारे दो के नारे के साथ भारत बच्चाव महारत यात्रा का त्रेपनवा दिन बनाया जा रहा है इसमें देश के लगबग सौसांसदो विधाय को और मंत्रियों ने प्रस्तावित जन संक्या नियंत्रन कानून को अपना आपचारिक समर्थन देने की घोशना की है 22 अप्रेल को दिल्ली में यात्रा का समापन पर 10 करोड लोगों के हस्ताक्षित ग्यापन राष्टपती महोदे को सौप कर जन संक्या नियंत्रन कानून बनाले के लिए आवश्यक कारेवाही का आग्रा किया जाएगा 18 फर्वरी को जम्मू कश्मीर से निकली 70 दिन 20,000 किलोमेटर की यात्रा लेके 54 दिन आज हम एमदाबाद करनावती शहर में है इसका उद्देश्य है कि हम दो हमारे दो तो सबके दो अर्ताथ हिंदुस्तान में एक ऐसा कानून आए जिसमें हिंदु, मुस्लिम या इसाई कोई भी हो इनके बच्चे दो हो क्योंकि इस देश में विकास और जन संक्यावी स्पोर्ट इन दोनों के कॉम्पेटिशन में विकास कभी जीत नहीं सकता और हम हमारे खुन पसिने के कमाई से जो टैक्स देते हैं उसके बावजूद भी ये विकास हमको परयाप नहीं है क्योंके जन संक्या आतिरिकते हैं बड़े महानगरू की स्थीती तो यह है कि हम आपने बच्चों को शुद्ध हवा, पानी, दूद भी नहीं दे पा रहे हैं तो ऐसे में जन संक्या का नियंतरन जरूरी है इस पर सरकार ने विचार करना चाहिए इस महायात्रा को सभी समुदाय ने टेका दिया है हिंदू हो या मुस्लिम, सिख हो या इसाई सभी इस महायात्रा में शामिल है और समर्थन कर रहे हैं भारत अभी भी शिलंका और माल्दीव जैसे चोटे देशों से 131 इस्थान पर है उभरती अर्थिवस्ता के मामले में 74 तर देशों में 62 इस्थान पर माना जा रहा है सुरिश शोहान ने बताया कि जन संक्या की अवरदीदर, भष्टचार, बेरुज़कारी, आर्तिक विश्यमता, असिक्षा, कुपोशन जैसी गंभीर समिस्याओं की जन्नी है आबादी के बढ़ने का ये डर कभी भी भारत को विक्सित देशों की श्रेणी में नहीं आने देगी महारत यात्रा अभी तक पंचाब, तेलंगाना, तमिलनाडू, पांडुचेरी, केरल, मध्यप्रदेश, राजिस्थान के रास्ते होकर दिल्ली के लोई रवाना हो रही है दिल्ली जाकर इस यात्रा का समापन किया झाल